हाँ तो भाई JKSSB VLW aspirants, sorry for the delay, बहुत लेट मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। मैंने खुद कोशिश की कि मैं थोड़ा सा टाइम लूँ और एक टाइम का गैप लेने के बाद मैं आप लोगों को वीडियो दूँ, थोड़ा सा एनालिसिस, थोड़ा सा रिसर्च करने के बाद मैं आपको ये वीडियो दूँ। तो फाइनली I am here. तो अब आज जो है वो अभी मैं आपके साथ यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट डिस्कशन करने जा रहा हूँ आपके एग्जाम के हवाले से। देखिए अभी आंसर की जो है वो आपकी नहीं आई थी। आंसर की आने से पहले मैंने सोचा था कि भाई एक सेशन कर लेते हैं, लेकिन मेरे हिसाब से that like वो यूजलेस हो जाता, तो इससे अच्छा मैंने सोचा कि चलो भाई ठीक है, let's wait for the answer key and उसके बाद देखते हैं क्या होता है, ठीक है, उसके बाद करते हैं अपनी डिस्कशन। भाई पहली बात तो मैं ये आपसे पूछना चाहूँगा, how is the morale and how is the जोश? आप सब लोगों का, जो भी लोग आज इस एग्जाम में अपीयर हुए हो, आप लोगों का जोश कैसा है? पहली बात तो आप मुझे ये बताओ, और मैं उम्मीद करूंगा और एक्सपेक्ट करूंगा कि आप सब लोगों का जोश जो है वो, मोराल जो है वो अप होगा। अनफॉर्चुनेटली कुछ लोगों का डाउन भी होगा, लेकिन क्या कर सकते हैं, it's a part of life. खैर आगे हम डिस्कशन करेंगे क्या क्या ब्लंडर यहाँ पे लड़कों ने किए हैं एग्जाम में बैठ के, तो वो हम आगे बात करेंगे। लेकिन यहाँ पे, यहाँ पे मजे वाली बात क्या है भाई, मजे वाली बात यह है कि वो बंदे जिन बंदों ने तगड़े लेवल का पढ़ के गए थे, जो तगड़े लेवल का हाई लेवल का पढ़ के गए थे भाई, उनका, उनके मार्क्स जो है वो सेवेंटीज में आ रहे हैं, ठीक है। जो पिछले छः से आठ महीने से पढ़ रहे थे उनके मार्क्स जो है वो सेवेंटीज में आ रहे हैं, which is like very unfortunate. अब ब्लंडर क्या किया है लड़कों ने, मैं सीधा स्ट्रेट सबसे पहले ले चलता हूं आपके पेपर की तरफ। पेपर के बारे में थोड़ा सा डिस्कशन करेंगे और फिर हम कट ऑफ की तरफ जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे आप देखिए दोस्तों, यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे एक क्वेश्चन है यार, मैं जरा आपको ये डीआई का क्वेश्चन दिखा देता हूँ एक बार। ये जो प्रोविडेंट फंड का ये जो क्वेश्चन है ये वाला, इसकी परसेंटेज आपको बतानी थी, उनकी जो सेविंग्स है उसकी सेविंग्स की परसेंटेज बतानी थी। तो I hope आप लोगों ने ये आंसर क्वेश्चन किया होगा। और उसके बाद ये क्वेश्चन भी था आपके एग्जाम में, ये मुझे लगता है आ, ये आप लोगों ने किया था। एक पार्ट ये था और दूसरा पार्ट इसका ये आंसर था, ठीक है। तो ये भी मैं आई आई I hope कि आप लोगों का जो है वो आ, हो गया होगा, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, मैं ज़रा पेपर की तरफ रुख करता हूँ और पेपर में देखता हूँ कि यहाँ पे ये आप देख सकते हैं, ये जो पेपर का लेवल था भाई ओवरऑल अगर मैं कहूँ तो बहुत सारे लोग अपने बहुत महा महा ज्ञानी लोग क्या कहेंगे कि भाई साहब पेपर तो बहुत इजी था। पहली बात तो ये भाई पेपर इजी नहीं था, ये हंड्रेड परसेंट पेपर इजी नहीं था। इजी पेपर क्या होता है भाई? इजी ये होता है कि आप गए बिना पढ़े चले गए, आप आपने कुछ भी नहीं पढ़ा है, आपको कुछ भी नहीं आता है, तो आप जो है वो एटी तक कर, एटी तक का करके आ रहे हो, that is easy. But यहाँ पे जो पेपर है आपका वो मेरे हिसाब से वो मॉडरेट लेवल का था। अब मैं उसे मॉडरेट टू टफ कैटेगरी में नहीं लूंगा, बट हाँ ये मैं ज़रूर कहूंगा कि भाई आपका पेपर मॉडरेट था। I know यहाँ पे बहुत सारे लोग यहाँ पे आएंगे, कमेंट सेक्शंस में कमेंट में आएंगे, अपना ज्ञान थोपेंगे, ज्ञानी बनेंगे, कमेंट्स करेंगे कि भाई साहब मैंने तो इतना किया इतना किया, पेपर जो है वो टफ नहीं था, पेपर तो बहुत इजी था। तो भाई साहब मैं उनको कहूँगा कि शायद आप सुपर जीनियस हो सकते हैं, आपके लिए पेपर इजी हो सकता है, लेकिन इसका डीप एनालिसिस करने के बाद ही ये चीज़ें मैं बता रहा हूँ आपको, पेपर आपका इजी नहीं था, ठीक है। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो कंप्यूटर का जो आपका जो थर्टी क्वेश्चंस थे, थर्टी क्वेश्चंस में कम से कम कोई ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन ऐसे थे जो हंड्रेड मतलब जो जो बिना पढ़े वाला भी मेरे हिसाब से कर सकता था, ठीक है। और जो चार क्वेश्चंस ऐसे थे वो मॉडरेट लेवल के थे, थोड़े प्रोग्रामिंग एंगल के थे, थोड़ा ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड। यहाँ पे आप देख सकते हैं, उनमें से मैं अगर बात करूं तो एक ये था फीफो वाला, LIFO LIFO last in first out वाला प्रिंसिपल, ये आपका स्टैक में यूज होता है, ये एक ये क्वेश्चन था। उसके अलावा एक और क्वेश्चन था यहाँ पे अगर आप देखें, ये जो बाइनरी वाला था, हालांकि ये भी कोई टफ नहीं था, लेकिन बाइनरी वाला भी क्वेश्चन जो है वो इस लेवल का मतलब थोड़ा बहुत मॉडरेट था। उसके अलावा अगर मैं नीचे चलूं दोस्तों तो यहाँ पे स्ट्रक्चर्ड क्वेरी लैंग्वेज इतना कुछ ज़्यादा जो है वो टफ नहीं था, ठीक है। नीचे चलूं तो यहाँ पे जो है वो ये जो वायरस की टाइप्स है इसमें कुछ कैंडिडेट्स जो है वो गलत करके आए होंगे। और बस ये कुछ तीन चार ऐसे क्वेश्चंस थे जो मुझे मॉडरेट लगे, जो बच्चे गलत कर सकते थे। बाकी यार ये करंट अफेयर्स का तो करंट अफेयर्स के तीन क्वेश्चन आए थे, करंट अफेयर्स में से सिर्फ तीन तीन क्वेश्चन आए थे। एक हमास मिलिटेंट के बारे में आया था, इसका याह्या सिनवार आपने देखा होगा न्यूज़ व्यूज़ में कहीं। तो आ, उसके अलावा जो ये जो स्टार्टअप का है, स्टार्टअप बेस्ड, ये भी ये भी एक करंट अफेयर का है। और उसके अलावा फिर भाई पासिस वासिस, ये तो भाई ओवरऑल अगर आप मुझे बताओगे जीएस में, जीके में जो आपका जीके का 24 क्वेश्चंस थे, कितने 24 मार्क्स क्वेश्चंस, 24 में से मेरे हिसाब से 18 के आसपास, 18 के आसपास जो है वो आ, कर सकते थे आप, इजीली डुएबल थे। बाकी इसके ऊपर जो जितने भी थे वो थोड़े मॉडरेट लेवल के थे। तो उसके अलावा अगर मैं नीचे चलूँ दोस्तों तो मैं यहाँ पे जो है वो इंग्लिश की अगर बात करूँ तो देखिए इंग्लिश में 24 मार्क्स, इंग्लिश 24 मार्क्स का था और 24 में से मेरे हिसाब से 19 तक का, 19 तक का इजीली डुएबल था। हालांकि कुछ लोगों को लगा था कि भाई मैंने तो कर, मैं तो करके आया, मैंने तो फुल कर दिया, लेकिन इंग्लिश का थोड़ा मॉडरेट लेवल का था मेरे भाई। मॉडरेट कुछ क्वेश्चंस थे वहां पे जो है वो रूल्स वगैरह लगते हैं ग्रामर के, और रूल्स जिनको पता नहीं थे वो सारे गलत करके आए हैं, ठीक है। अब थोड़ा जल्दी जल्दी आगे बढ़ते हैं आपके और रीजनिंग की तरफ आते हैं भाई। पहली बात तो ये कि रीजनिंग का एक क्वेश्चन है यहाँ पे, मैं आपको दिखाता हूँ ज़रा एक बार। ये जो ये वाला क्वेश्चन है, ये रेप मेप, ये हॉट फन, ये वाला, ये तो मतलब ठीक था, इजी था। लेकिन ये जो दूसरा वाला क्वेश्चन है, ये C W E F Q H, इसमें थोड़ा सा ये तगड़े लेवल का, मॉडरेट लेवल का है, ठीक है। उसके अलावा आ, ये सिलोजिज्म का, ये सिलोजिज्म का ये आ, भी जो है वो ऑलमोस्ट ठीक था, मॉडरेट था। उसके अलावा मतलब सिलोजिज्म के तीनों क्वेश्चंस जो है वो ठीक लेवल के थे, स्टेटमेंट कंक्लूजन भी और ऑलमोस्ट मॉडरेट थे। ओवरऑल अगर आप मुझे बताओगे 24 में से रीजनिंग के क्वेश्चंस कितने थे, 20 आप आराम से कर सकते थे, आराम से कर सकते थे। अगर आपने अच्छे से पढ़ा होता तो शायद आप 20 क्वेश्चन आराम से कर सकते थे। उसके अलावा दोस्तों आ, उसके अलावा मैथमेटिक्स की बात करें, भाई मैथमेटिक्स एक ऐसी चीज़ है जिसने सबकी बैंड बजा के रख दी है, ठीक है। कुछ लोगों को लगता था कि भाई हम करेंगे तो भाई ये मतलब मैं सीरियसली ये चीज़ बता रहा हूँ, सॉरी यहाँ पे कुछ लोगों को बुरा लग सकता है, बट कुछ लोगों को लगता था कि हम फोड़ के रख देंगे मैथ्स को, लेकिन मैथ्स नहीं उनकी फोड़ के रख दी। लिटरली मैथ्स का भाई मॉडरेट लेवल था। मैथ्स का अगर आप मुझे लिटरली बताओगे तो सिर्फ 2 या 3 ऐसे क्वेश्चंस थे जो थोड़े इजी लेवल के थे, बाकी जो क्वेश्चंस थे भाई थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग थे, मैं टफ नहीं कहूँगा, टाइम कंज्यूमिंग थे तगड़े लेवल के। ये आप क्वेश्चन देख सकते हो, ये थोड़ा सा ईजी था, ये मेरे हिसाब से ईजी था, ये वाला भी जो है वो इजी टू मॉडरेट था। बाकी भाई ये लीनियर इक्वेशन वाला ये भी जो है वो आपका इजी कैटेगरी का था, तो ये तो इसमें तो आपने फॉर्मूला लगाना था यार, और डेटा इंटरप्रिटेशन का, और ये जो क्वेश्चन थे ये थोड़े मॉडरेट लेवल के थे। और यहाँ पे आप देख सकते हो ये डेटा इंटरप्रिटेशन का डी आई का जो क्वेश्चन था ये भी जो है वो ठीक था, ज़्यादा टफ नहीं था, ठीक है। तो मैथ्स में अगर आप मुझे बताओगे तो 18 में से आठ एक आठ ऐसे क्वेश्चन थे जो हर कोई मतलब जो आराम से कर सकता था, कोई भी जिसने अच्छे से पढ़ा होगा, मैथ्स की प्रैक्टिस की होगी, मॉक टेस्ट लगाए होंगे, वो 8 क्वेश्चंस कर सकता था, ठीक है। बाकी कंप्यूटर का तो मैंने आपको बता ही दिया यार। ये था हमारा एक ओवरऑल एनालिसिस पेपर का कि पेपर जो है वो कैसा है। अब यहाँ पे मज़े की बात बताता हूँ दोस्तों, मज़े की बात यह है कि बहुत सारे लोगों ने जो है वो ब्लंडर कर दिया है, बहुत सारे लोगों ने सिली सिली मिस्टेक्स करी है और सिली सिली मिस्टेक्स की वजह से उनका पेपर जो है वो बहुत ख़राब गया है। कुछ लोगों के पंद्रह पंद्रह बीस बीस नंबर जो है वो कम हुए हैं, तो कुछ लोगों के अठारह अठारह क्वेश्चंस जो है वो कम हुए हैं, मार्क्स कम हुए हैं। तो यहाँ पे अगर आप मुझे बताओगे अभी कि सर कट ऑफ किस रेंज में जा सकता है, तो भाई कट ऑफ की जहाँ तक बात है तो cut off as of now मेरे हिसाब से प्रिडिक्ट करना शायद मुश्किल हो सकता है, क्योंकि बच्चों ने मतलब जो पेपर है, पेपर सारे कह रहे थे कि भाई इजी आया था, इजी आया था, लेकिन पेपर इजी नहीं था। बट स्टिल मैं यहाँ पे कह देना चाहूँगा कि ओपन मेरिट में, याद रखिएगा मेरी बात, ओपन मेरिट में अगर आप 90 प्लस हैं, क्या है, अगर आप 90 प्लस हैं, या आप चलो ठीक है 85 प्लस रख लेते हैं, 85 टू 90, 85 से ऊपर अगर आप हैं ओपन मेरिट में तो आपका जो है वो अच्छा अच्छा खासा चांस है, ठीक है। कुछ लोग यहाँ पे बताएंगे कि भाई 100 ऊपर जाएगा, 104 के ऊपर जाएगा, तो ऐसा बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है भाई। पोस्टें बहुत ज़्यादा हैं, 1340 समथिंग कुछ हैं, 1369 जितनी भी हैं पोस्टें ज़्यादा हैं, उस वजह से आपका कट ऑफ नीचे आने के चांसेस हैं। तो that means कि कट ऑफ जो है आपका, कट ऑफ मेरे हिसाब से ओपन मेरिट में अगर आप स्कोर कर पा रहे होंगे 85 के ऊपर नीचे, मतलब आसपास 85, आप, आप 90 के ले लो, और आपकी जो भी कोई भी कैटेगरी के हो आप, आपका 80 स्कोर है, ठीक है, 80 से लेकर 85 के बीच में है, ठीक है। अगर आप इस कैटेगरी में हो, आपका कैटेगरी भी है, तो आपके चांसेस बहुत ज़्यादा हैं दोस्तों, ठीक है। अभी मुझे रिसेंटली एक लड़की ने मैसेज किया था, सर उसकी कोई कैटेगरी है और उसका स्कोर 86 है, तो मैंने उसको थम्स अप बता दिया, थम्स अप दे दिया, मैंने कहा ठीक है भाई आपका चांस है, you have good chance, तो बाकी ऑल द वेरी बेस्ट, ठीक है। तो यही है दोस्तों। बाकी यार आपका क्या ओपिनियन है इस कट ऑफ को लेके, इस जो है वो मुद्दे को लेके, आप हमें कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताएं। बाकी यार ये तो आप I know आप में से बहुत सारे लोग अभी परेशान होंगे, रो रहे होंगे। खैर it is like life यहीं तक सीमित नहीं है, लिमिटेड नहीं है, this is not life. आप लाइफ में कुछ और भी अच्छा कर सकते हैं। हो सकता है गवर्नमेंट जॉब अगर आपके लिए नहीं है तो आप किसी दूसरी फील्ड में अच्छा कर सकते हैं, यहाँ पर दिल छोटा करने वाली बात नहीं है। बाकी यार it's a part of luck also, तो मैं इसे यही कहूँगा। बाकी यार मेहनत करते रहिए, हार्डवर्क करते रहिए। जिन लोगों ने रेगुलरली मॉक टेस्ट दिए होंगे, कोशिश की होगी अपनी गलतियों को कम करने की, तो वो लोग जो है वो लीड लेंगे, वो लोग जो है वो यहाँ पे अगेन वन थिंग मैं यहाँ पे कहना चाहूँगा, जिनका मैथ्स और रीजनिंग बहुत अच्छा गया है तो वो बंदे जो है वो मेरिट में आ जाएंगे। बाकी यार कमेंट सेक्शन में लिख के अपनी डिस्कशन ज़रूर करें, बाकी लोगों के साथ डिस्कशन करें। और यहाँ पे एक न्यूज़ थी वो टीचर के बारे में, वो सुनकर बहुत बुरा लगा। मुश्ताक अहमद डार, अब 100% अभी तक तो कोई ऑफिशियल न्यूज़ से नहीं आया, लेकिन सुनने में आया तो भाई चलो अगर ये सही है तो बहुत बुरा लगा हमें ये सुन के। बाकी I wish all the best to each and every one of you for your result, और जितने भी फाइनेंस के एस्पिरेंट्स हैं उन सबको ऑल द बेस्ट. चलिए खुदा हाफिज़।